नमस्कार, मैं हूँ धर्मेंद्र, आप देख रहे हैं online news India. Delhi police Amit Shah के अंडर में आती है और अमित शाह इस देश के गृह मंत्री हैं। कहा जाता है कि अमित शाह सरदार वल्लभ भाई पटेल के बाद में सबसे मजबूत गृह मंत्री हैं और केस की सुरक्षा व्यवस्था, देश की सुरक्षा व्यवस्था की जिम्मेदारी अमित शाह की। 15 अगस्त का मौका है, दिल्ली के अंदर चप्पे चप्पे के ऊपर सिक्योरिटी तैनात है और उस बीच में दिल्ली के संसद मार्ग थाने के सामने एक झुंड आता है हजारों लोगों की तादाद में, नारे लगाए जाते हैं, मुसलमानों को काटने की खुलेआम धमकी दी जाती है। और उसके बाद में अमित शाह के अंडर में आने वाली दिल्ली पुलिस, दिल्ली पुलिस क्या कहती है? दिल्ली पुलिस कहती है कि अननोन, दिल्ली पुलिस कहती है कि अज्ञात, हमें नहीं मालूम कि कौन थे वो लोग। जबकि वीडियो वायरल हो रही है, चेहरे साफ-साफ दिख रहे हैं, हमने आपको पहले ही बता दिया है। लेकिन किस तरह से दिल्ली पुलिस जो है बड़ी मासूमियत के साथ में कहती है कि हमने एफआईआर दर्ज कर ली है, लेकिन एक अननोन एफआईआर दर्ज की है। ये ट्वीट आप देखिए, दस बजकर के नौ मिनट को 9 अगस्त का, आज सुबह का ये ट्वीट है और इसमें एफआईआर रजिस्टर की जाती है अननोन, अननोन शब्द पर जोर दीजिए, अननोन पर्सन के खिलाफ जो है वो एफआईआर दर्ज की जाती है कि ये जंतर मंतर के ऊपर जो है वो एफआईआर दर्ज कर ली गई है, जिस तरह की नारेबाजी हुई थी। ये दिल्ली पुलिस कहती है सुबह दस बजकर के नौ मिनट पर। इसके बाद में आप एक और ट्वीट आप देखिए, ये ट्वीट है शाम दोपहर का एक बजकर के चौवन मिनट पर, आज ही का 9 अगस्त का ये ट्वीट है। इसमें क्या कहती है पुलिस, इसमें डीसीपी हैं दीपक यादव, और डीसीपी साहब क्या कह रहे हैं, डीसीपी साहब ये कह रहे हैं कि जो लोग वहां पर इकट्ठा हुए थे उनको परमिशन ही नहीं थी। आप ये बताइए कि दिल्ली के संसद मार्ग थाने के सामने हजारों की तादाद में लोग इकट्ठा हो जाते हैं और आप कहते हैं कि उनके पास में परमिशन नहीं थी, जबकि दिल्ली के संसद मार्ग थाने के इधर से एग्जिट और एंट्री दोनों जगह पर बैरिकेड लगे हुए हैं, पुलिस वहां पर खड़ी रहती है, चौबीसों घंटे पुलिस तैनात रहती है, पैरामिलिट्री फोर्स के जवान तैनात रहते हैं। और उसके बाद में ये कहते हैं कि वहां पर जितने भी लोग इकट्ठे हुए हैं उनके पास में परमिशन ही नहीं थी, बगैर परमिशन के इतने लोग आ गए और फिर उसके बाद में ये नारेबाजी हो रही है दिल्ली के चप्पे चप्पे पर, और खास करके संसद मार्ग थाने के पास में, क्योंकि संसद भी इस वक्त में चल रही है, 15 अगस्त का मौका भी है, इसलिए करीब करीब जो है वो हर 20-30 मीटर के बाद में आपको एक सीसीटीवी कैमरा मिल जाएगा। सीसीटीवी कैमरे होने के बावजूद, 15 अगस्त की सिक्योरिटी होने के बावजूद कैसे बिना परमिशन के इतने लोग आ गए, कैसे वहां पर इतने लोग इकट्ठा होकर के नारेबाजी करके चले जाते हैं, और आप उस घटना के बीच जाने के बाद में भी आप कहते हैं कि अननोन पर्सन है, आप अपना पल्ला झाड़ देते हैं। ये साफ तौर पर दिखाई दे रहा है कि ये पुलिस की नाकामी है। अब इसको लेकर के लोग जो हैं अब दिल्ली पुलिस को आईना दिखाने का काम कर रहे हैं कि किस तरह से आप जो जिनको अननोन बता रहे हैं उनका नाम बता रहे हैं। हमने कल ही जो है ये नाम बता दिया था जिसको सबसे बड़ा जो अननोन बताया जा रहा है, ये जो नाम है ये हमने आपको कल ही बता दिया था। ये इसका नाम उत्तम मलिक, उत्तम मलिक जो है, जिस शख्स ने ये नारे लगाए हैं उसका नाम उत्तम मलिक है। हमने आपको कल ये बता दिया था। न्यूज लॉन्ड्री की एक रिपोर्टर है, उन्होंने इसके नाम का खुलासा किया था। और अब जो है ये अननोन पर्सन के नाम पर लोग सवाल पूछ रहे हैं कि कितने अननोन पर्सन को आप छुपाओगे। और ये अननोन वही होते हैं जो देश के जो अल्पसंख्यक पर अगर हमला करे, जेएनयू पर हमला करे, वो अननोन होते हैं। बाकी सबको पुलिस जानती है, बाकी सबको पुलिस पकड़ सकती है, बाकी सबके ऊपर यूएपीए लग सकता है। लेकिन जो लोग अगर वो एक अल्पसंख्यक के ऊपर, जेएनयू पर, जामिया पर अगर हमला करते तो सब अननोन हो जाते हैं। अब इसको लेकर के लोग सवाल पूछ रहे हैं। चार तस्वीरें आप देखिए, इसमें चार तस्वीरों में जाफराबाद के अंदर डीसीपी की मौजूदगी में कपिल मिश्रा किस तरह की भाषा का इस्तेमाल करता है, धमकी देता है, अननोन, उसके ऊपर कोई एफआईआर नहीं। उसके बाद में कोमल शर्मा, कोमल शर्मा किस तरह से जेएनयू के अंदर, जेएनयू के अंदर जाकर के किस तरह से मारपीट करती है वो सबके सामने, लेकिन आज तक इस कोमल शर्मा की गिरफ्तारी नहीं हुई है, ये भी अननोन है। उसके बाद में आप देख लीजिए दिल्ली की सड़कों पर खुलेआम नारे लगते हैं, अनुराग, अनुराग ठाकुर नारे लगवाते हैं, गोली मारो डैश डैश डैश, और वो आज प्रमोशन हो जाता है उनका मोदी सरकार के राज में। और अब एक और अननोन आदमी आ गया है, ये भी अननोन है, खुलेआम इसका चेहरा दिख रहा है और जो लोग वहां पर मौजूद हैं उनके चेहरे दिख रहे हैं। चप्पे चप्पे पर सुरक्षा है, चप्पे चप्पे पर सीसीटीवी फुटेज है। और उसके बाद में काबिल गृह मंत्री, मजबूत गृह मंत्री अमित शाह की पुलिस कहती है कि हम नहीं जानते, हम नहीं जानते, बताइए कि इतने लोग इकट्ठा हो गए, हमको मालूम नहीं है, ये लोग कहते हैं। और जब ये सवाल उठ रहे हैं तो कुछ एक लोग हैं, ये दैनिक जागरण के एक पत्रकार हैं, सब एडिटर हैं ये दलीप कुमार शुक्ला, और इन्होंने क्या लिखा है, पीएम और गृह मंत्री के पास में और भी जरूरी काम है। जब लोग सवाल पूछ रहे हैं और टैग कर रहे हैं पीएमओ को और गृह मंत्री को, तो उसमें क्या कह रहे हैं ये, अब पीएम और गृह मंत्री के पास में और भी जरूरी काम है, उनकी खामोशी का तो पता नहीं, लेकिन इतना तो तय है कि एजेंडाधारी और तथाकथित पत्रकार जितना हल्ला मचाएंगे बीजेपी को उतना फायदा होगा। ये कौन से पत्रकार हैं? इनको बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रहा है कि देश और दिल्ली किस हालात में खड़ी हो गई है आकर के। यहां पर दिल्ली के अंदर 15 अगस्त की सुरक्षा के मौके पर इतने लोग आकर के खुलेआम मारने काटने की बात कह रहे हैं और आप कह रहे हैं कि बीजेपी को फायदा होगा। आप इस बात पर मोहर लगा रहे हैं और कह रहे हैं कि अमित शाह के पास में और प्रधानमंत्री के पास में और भी बहुत काम है, ये कह रहे हैं। कौन सा काम कर रहे हैं वो? एक अगर दिल्ली की सुरक्षा व्यवस्था अगर वो सुनिश्चित नहीं कर पा रहे हैं तो कौन सा काम कर रहे हैं, सवाल है ये। लेकिन देखिए इसको लेकर के ये सबसे पहले एक और ट्वीट देख लीजिए, फिर उसके बाद में विनोद कापड़ी का ट्वीट दिखाएंगे, यही पत्रकार के ऊपर है वो।
ये प्रशांत कनौजिया ने भी ट्वीट करके कहा है कि ये फोटो हम हम दे रहे हैं और प्रशांत कनौजिया ने लिखा है कि नमस्कार दिल्ली पुलिस, यह रहा उन आतंकियों की तस्वीर जिन्हें आप अज्ञात बता रहे हैं, लेकिन इनमें से किसी का नाम भी उर्दू वाला नहीं है। हो सकता है कपड़ों से पहचान लो क्योंकि प्रधानमंत्री इसमें बहुत माहिर है। यह सब हो रहा था तो दिल्ली पुलिस भी वहां पर मौजूद थी, हो सकता है कि पानी पीने के लिए गए होंगे। तो ये चेहरे आप देख लीजिए, ये 15-20 चेहरे जो लगातार हर वीडियो में मौजूद नजर आ रहे हैं, ये चेहरे जो है वो लगातार दिल्ली पुलिस के जो दिल्ली पुलिस का जो झूठ है उसको झूठ ना कहें तो क्या कहें। खुलेआम जो है पुलिस कह रही कि हमारे को पता ही नहीं है, अभी झूठ ना कहे तो इसको क्या कहे। अब इसी को लेकर के जो है वो विनोद कापड़ी ने, क्योंकि ये एजेंडाधारी कुछ लोग बीजेपी के जो गोदी मीडिया के पत्रकार हैं वो कह रहे हैं बीजेपी को फायदा होगा, तो उसी के ऊपर जो है विनोद कापड़ी ने लिखा है, खतरनाक ये नहीं है कि ऐसे आतंकी अब सड़कों पर है, खतरनाक ये भी नहीं है कि ऐसे आतंकियों को सत्ता का संरक्षण है, खतरनाक ये भी नहीं है कि पुलिस इन आतंकियों के साथ में है, खौफनाक ये है कि ऐसे आतंकी अब देश के तकरीबन हर मीडिया में रिपोर्टर और प्रोड्यूसर एंकर बनकर घूम रहे हैं। तो वाकई खतरनाक ये है क्योंकि अगर पुलिस अपनी आंखों पर पट्टी बांध रही है, पुलिस अगर लाचार हो रही है, तो कम से कम मीडिया में तो इस बात की आवाज उठनी चाहिए, मीडिया में तो इसको लेकर के खबर बननी चाहिए कि आखिरकार ये हो क्या रहा है, देश को, देश की राजधानी को किस आग में झोंका जा रहा है, और आप लोग सुनते नहीं हैं, आप लोग कोई कार्रवाई नहीं करते हैं, आप लोग कहते हैं कि अननोन है, हमें मालूम नहीं है। इतने भोले क्यों बनते हैं, इतना भोला क्यों बन रहे हैं? आपके कंधों पर देश की राजधानी की सुरक्षा का जिम्मा है और उसके बाद में आप लोग इस तरह से करेंगे तो देश का राजधानी में रहने वाला आम नागरिक को जाएगा कहां, बताइए आप। और दिल्ली का संसद मार्ग, ये बार बार इस लाइन को इसलिए दोहराया जा रहा है क्योंकि इससे ज्यादा सेफ्टी और कहीं पर आपको नहीं मिलेगी, इससे ज्यादा सिक्योरिटी आपको और कहीं नहीं मिलेगी। क्या दिल्ली पुलिस फिर इस बात के लिए है कि किसी का हेलमेट नहीं है तो हजार रुपए का चालान काट दो, किसी ने मास्क नीचे किया हुआ उसका दो हजार रुपए का चालान काट दो? क्या दिल्ली पुलिस के पास में सिर्फ ये काम रह गया? जो खुलेआम यहां पर लोगों को मारने काटने की बात कर रहे हैं उनके लिए आप कहीं पर कुछ नहीं करेंगे? सवाल है, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। और दिल्ली पुलिस केवल यह कहकर के नहीं बच सकती है कि उसको नहीं मालूम है, उसकी परमिशन नहीं थी, क्योंकि अगर ऐसा हो रहा है तो निश्चित तौर पर देश की राजधानी में जिस तरह के हालात बन रहे हैं इसके लिए कोई और नहीं बल्कि खुद अमित शाह जिम्मेदार होंगे, क्योंकि उनके ही अंडर में आती दिल्ली की सुरक्षा व्यवस्था। और जिस तरह से बार-बार दिल्ली के अंदर ये हो रहा है, इस क्रोनोलॉजी को आप समझिए, इस क्रोनोलॉजी के पीछे संदेश क्या है उसको आप समझिए। बहरहाल जिस तरह से दिल्ली पुलिस यहां पर पल्ला झाड़ती हुई नजर आ रही है, दिल्ली पुलिस यहां पर कह रही है कि अननोन पर्सन है, हमारी परमिशन नहीं थी, क्या आपको लग रहा है कि सीधे सीधे दिल्ली पुलिस को ऊपर से कोई व्यक्ति है जो निर्देश दे रहा है कि आपको इसमें कार्रवाई नहीं करनी है?
वरना आप बताइए कि ऐसी क्या मजबूरी है जो साहब इतने आप जो है वो मजबूर हो गए, इतने लाचार हो गए, ये तो समझना होगा। बहरहाल इस वीडियो को ज्यादा शेयर करिए ताकि लोगों को पता चल सके कि किस तरह से अननोन कह करके, अज्ञात कह करके अपनी जिम्मेदारी से कौन पल्ला झाड़ रहा है और जिम्मेदारी किसकी है और ये दिल्ली को किस तरफ जो है वो धकेला जा रहा है। ये लोग इस बात की क्रोनोलॉजी को जरूर समझ सकें। इस खबर को लेकर, इस वीडियो को लेकर आपकी जो भी राय हो नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india subscribe करें, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाएं ताकि जैसे कोई वीडियो अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं।